हर प्रामी का एक जीवन काल होता है जैसे कि मजourse का 100 सार, कच्छवे का 200 सार कुट्टे का 20 सार और एशी ही करियर ने थीग इसी प्रकार ब्रिक्षों के वो फेज़ पौदों के भी जीवन काल होते हैं कई ब्रिश ऐते हैं जो की अमर होते हैं इसका मतलब है कि उनका जीवन काल बहुत लंबा होता है और ऐसे विख्षों में से एक विख्ष बर्गत कावी है बर्गत का विख्ष ऐसा होता है कि जिसे कहा जाता है कि उसमें कई दिन, कई साल, बर्की कई सदिया तक देखी होंगी बर्गर का व्रिक्ष औस्टिया गुडों के साथ साथ दार्मिक मानमिताओं के लिए प्रस्थ है ये व्रिक्ष कभी भी नश्प नहीं होते इसलिए इन्हें अक्षेवर्ट के नाम से भी जाना जाता है पुरानिक माननेता है कि यदि किसी वैक्ती ने अपने जीवन काल में एक भी बर्गत का व्रिक्ष लगा लिया तो उसे मूझ की प्राक्ति आवश्य होती है बर्गत के व्रिक्ष को बन्येटी के नाज़े भी संबोधित लिया जाता है ये एक ऐसा ब्रिक्ष है जो नासित पक्षियों को बर्पेट खाना देता है बर्गी उन्हें रहनी की जल्गा भी देता है ये एक राश्टर ब्रिक्ष है जो ब्रिक्ष पक्षियों के लिए इतना लाबदायक है तो ज़रा सोच ये कि मनुशियों के लिए कितना लाबदायक हो रहा आयूबेट ने बर्गत के ब्रिक्ष को देवी ब्रिक्ष कहा जाता है जितना ये ब्रिक्ष विशार होता है उससे कई जाता प्रिहत इसके स्वाफतलाग है तो आईए जानते हैं आप इसके स्वाफतलागों के बारे में नमस्कार मेरतिका चार्या एक बद फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल परमानत आयुवेट में आज मैं आपको बताऊंगी बर्गत के व्रिक्ष के कुछ अंसुने तत्यों के बारे में बर्गत की पतियों को 5-6 पतियों को 10-20 ग्राम लाल वली डाल के साथ पीसना होगा इस पिसे वोर मिश्रिट को अपने चेहरे पे लगाएं ऐसा करने से आपको सभी प्रकार के फज़ा समंधी रोगों से चुटकारा में जाएगा यदि आपको दाख दबो की समस्या है तो आपको 5-6 बर्गत के पतों का इसमाल करना है इसमें पानी, कूट, लाल चंदन और चमेली के पतों को मिलाकर पीस लेना है इस पिसे होई मिश्रिम को अपने चेहरे पे लगाएं ऐसा करने से सभी प्रकार के दाख दबो से आपको चुटकारा में जाएगा आप इसका इसमाल कमर दर्ध के लिए भी कर सकते हैं आपको बस बर्गत के दूद में, बर्गत के पतों में से जो दूद निकलता है उस दूद में अर्थी के तेल को मिलाना है इस मिश्रिम से अपने दर्ध वली जगा पर मालिश रहे या फिर अगर आप चाहें तो इस दूद को सीधा ही एक दिन में दो से तीन बार अपने दर्ध वली जगा पर लगा कर मालिश कर सकते हैं ऐसा करने से आपको कमर दर्ध से बहुत जल्ली अराम ले जाएगा आप इसका इस्पिमाल दस या फे डारिया में भी कर सकते हैं यदि किसी बच्चे को दस्थ हो गया हो तो आप बर्गत के पत्तों के दूद को उस बच्चे की नावी पे लगाएं ऐसा काईने से बच्चे के दस्थ में राहत होगी इसके अलावा आप बर्गत की पत्ते के दूत को बताशे के साथ भी खिला सकते हैं ऐसा कहिए से भी ये समस्या जल्ली ही खत्म हो जाएगी आप इसका इस्तमाल चोड पे भी कर सकते हैं अब आपको चोड को ठीक करने के लिए कोई एंटिसेट्पिक दवाई लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है बस आप बर्गत के पत्तों को पीस कर उसे थोड़ा सा गरम करके उस पेस्ट कोप में चोड पर लगाएं ऐसा करने से दाग वर्गाव दोनों ही खत्न हो जाएंगे इसका इस्तमाल जुखाम लिसी समस्या में भी किया जा सकता है जुखाम को ठीक करने के लिए आपको बर्गती पत्तियों को च्छाय में सुखा कर उसको पीस लेना है अब आदे लिटर पानी में उस एक चमश पाउडर को मिलाना है जब ये पानी एक चोथाई बच जाय तो इसे च्छान ले इस पानी में मिश्वी मिलाता गुन-गुना ही पीए ऐसा करने से जुखाम में कापी राहत होगी आप इसका इस्तमाल आलत से बच जादा नीद आने जैसी समस्यों को भी खत्म करने के लिए कर सकते हैं इसके लिए आपको बर्गर से पत्तोगर 10 ग्राम चून बनाना है अब एक लिटर पानी में इस एक चून को डालने के बाद पानी के आदा होने तक पकाईए जब ये पानी आदा हो जाए तो चुटकी भर नमक डालकर इसे गुन-गुना ही पी लिजे ऐसा करने से आपको आलत से पर जादा मीन आना जैसी समस्या से चुटकारा मिल जाएगा नगसी यानि कि नाख से खून आने जैसी समस्या को भी आप इसके द्वारा ठीक कर सकते हैं इसके लिए बस आपको बर्गर की जड़ का इस्तिमार करना होगा बस 3 ग्राम बर्गर की जड़ का चून बना ले और इसका सेवन करें ऐसा करने से नाख से खून आने वाली समस्या से राहत मिल जाती है यदि आप चाहें तो इसके दूर का भी इस्तिमार कर सकते हैं उससे भी इसमस्या अवर्शन ही खत्म हो जाएगी इसका सेवन इम्म्यूनिटी बढ़ाने के लिए भी किया जा सकता है कहा जाता है कि शरीर में सही इम्म्यूनिटी हो तो हम काफी समय तक या फिर यू कहें आज इवन स्वस्त रह सकते हैं हमारी सही इम्म्यूनिटी हमें रोगों से लेने की शक्ती प्रदान करती है कर सकते हैं कई शोतों में बताया गया है कि बर्गत के दूद का इस्तिमाल करके जोडों के दर जैसी समस्या को ठीक किया जा सकता है क्योंकि इसके दूद में एंटी इंप्लामेटरी तर्ट उपाया जाते हैं मौडल स्टियोड दवाय का सेवन करने की बजाए यदि आप इसका सेवन करते हैं यानि की बर्गत की पत्तों का सेवन करते हैं तो बहुती असानी से आप जोडों के दर वा अन्य कई समस्यां से छुटकारा पा सकते हैं बर्गर की पत्तों का इस्तिमाल कर जोड़ों का दर्द, सूजन होना या फिर उस जगा पर लार होना जैसी समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है इसके अलावा आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं दातों से जुड़ी समस्याओं के लिए बर्गर की जड़ों में एंटी वैक्टिरियल और एस्टुजेंट गुन पाया जाते हैं इसलिए इसका सेवर करने ते और और प्रोग्रम से शुकारा मिल जाता है इसके लिए बस आपको इसकी जड़ों करना है दातूम की तरह ऐसा करने ते आपको मुँ से जुड़ी कोई भी समख्या नहीं होगी जैसे कि मसूड़े खून आना, मसूड़े खून ला या पर दातों में दर दोना ज़िए आप इसका इस्तमार एक पेस्ट की रूप में करते हैं मुँ से दुर्गंद आने जिसी समख्या से भी आपको छिक्तारा मिल जाएगा मेरी आज की वीडियो में मैंने आपको बताया बर्गत से जुड़े कुछ स्वास्तला और कुछ रोचक बाते ये तो आपको पता ही है कि यदि आप किसी भी प्रकार की आयर्वेधी कौशती को मंगाना चाहते हैं तो आप उसे हमारे आप यानि की परमाने से मंगवा सकते हैं लेकिन अगर अब आप किसी भी प्रकार की जड़ या फिर छाल या फिर काढ़ा मंगाना चाहते हैं तो आप उसे भी हमारे आँसे मंगवा सकते हैं मंगवाने का तरीका बिल्कुल सेहन है आप इसे online या फिर offline दोनों तरीके से मंगा सकते हैं और लाइन मंगानी के लिए आप सर्च करें www.paramanatayurveda.com इस पे जाएं और जिस भी दवाई की आपको अवश्रक्ता है उसे ओडर करें आपकी मंगाई हुई आयुर्वेधी कोशिदी आप तक 3-4 दिनों में पहुंचा दी जाएगी यदि आप चाहें तो हमें phone, message या, whatsapp भी कर सकते हैं इसके लिए बस आपको दाई दरना होगा 999-000-4674 इस नमबर पे call करके अपनी ओश्रक्ती के बारे में बता कर आप अपना order book कर सकते हैं दोनों ही तरीके से हमसे ओश्रक्ती मंगाने के लिए आपको ओश्रक्ती के मूँ लेके इलावा कोई भी एक्सर चार्च नहीं देना होगा वो इसी लिए क्योंकि हम आपको सुविधा देते हैं free home delivery की और एक्सा करने वाली हम इस देश की एक मात्र कांपनी है इतना ही नहीं हम आपको सभी प्रिकार की आयर बेती कौशदियों पर देते हैं दिसकांप और वो भी पूरे 10-15 प्रतीशत तका और अब आप किसी भी प्रिकार की आयर बेती कौशदी को हमारे VIP order form के द्वारा भी मंगा सकते हैं आपको यह हमारा VIP order form हमारी website के home page पे मिलेगा आज की मेरी इस वीडियो में बस इतना ही उमेर है मेरे दोरा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी यदि मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे like वो share करना बिलकुल भी न भूले साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं आपको अगली बार फिर से आयूर्वेद वा आयूर्वेदिक दवायों के बारे में जानकारियां दे पाओ अगली बार में आप से फिर मिलूँगी एक नई आयूर्वेदिक दी और उसे मिलने वाले बहुत सारे लाबों के साथ ताब तक के लिए नमस्कार